नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. 12 जनवरी 2021 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आज डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है Supreme Court says it intends to stay farm laws. Supreme Court ने रिसेंटली मंडे को बोला है, यानी कि कल बोला है, ये कंट्रोवर्शियल एग्रीकल्चरल लॉस जिसके ऊपर इतना बहस चल रही है, जिसके ऊपर इतना बवाल चल रहा है, हो सकता है कि कोर्ट खुद एक इंडिपेंडेंट कमेटी बना दे जिसको चेयर करेगा एक former chief justice of India to amicably resolve the stand off between protesting farmers and union government. कहने का मतलब यह है कि यहां पे सुप्रीम कोर्ट बोल रही है कि एक कंट्रोवर्शियल एग्रीकल्चरल लॉस के लिए आप एक इंडिपेंडेंट कमेटी बना दीजिए। पहले भी सुप्रीम कोर्ट इस बात को प्रपोज कर चुकी है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोल चुकी है कि हाँ भाई इंडिपेंडेंट कमेटी बनाएंगे देखने के लिए कि एग्रीकल्चरल लॉस सही है कि नहीं है। लेकिन जब तक कमेटी के रिकमेंडेशन आ नहीं जाते तब तक एग्रीकल्चरल लॉस इंप्लीमेंट नहीं होंगे। सरकार की सीधी टैक्टिक्स होती है कि किसी चीज के इंप्लीमेंटेशन को आगे बढ़ाना हो और उस पर्सन चीज को डिले कर देना हो। देखिए, अब सरकार अपने अपने रिस्पेक्ट के हिसाब से काम करती है। मैं आपको इंस्टेंस बताता हूं। पे कमीशन आया और पे कमीशन में जो सरकारी एम्प्लॉयज थे central government all over India, अगर आप I S I P S बनोगे तो आप भी इस चीज से अफेक्ट होते। ये बोला गया कि भाई इनको जो एचआरए दिया जाएगा ये दिया जाएगा इनके 24% ऑफ बेसिक पे। पिछले पे कमीशन में तो लगभग 30% था। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ने बोला कि नहीं सर 24% ना देके आप हमको 30% दीजिए। ठीक है भाई, सरकार ने बोला ठीक है हम इसके ऊपर एक कमेटी बैठाते हैं। तो आप सोचिए 2016 की शुरुआत में 24% एचआरए मिल रहा था बेसिक का, ओके, लोगों ने डिमांड की 30% एचआरए दीजिए, सरकार ने कमेटी बैठा दी। सरकार की कमेटी एक साल तक बहस करती रही और एक साल बाद कमेटी ने बोला कि नहीं भाई 24% ही सही है। समझ गए आप बात को? क्या हुआ, 2016 से लेके 2017 तक सरकार की कमेटी यही बात करती रही कि एचआरए बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए, और एक साल बात करने के बाद सरकार ने बोल दिया कि एचआरए नहीं बढ़ना चाहिए। जो एचआरए बढ़ के 2016 में मिलने लग रहा था वो 2017 से मिलना शुरू हुआ। एक साल का एक्स्ट्रा एचआरए सरकार ने मार लिया एम्प्लॉयज का। कहने का मतलब यह है कि ये जो कमेटी सिस्टम है, इस कमेटी सिस्टम का सरकार अपने हिसाब से, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इस्तेमाल करती है। एग्रीकल्चर लॉ के केस में सरकार क्या बोल रही है कि जो फॉर्म लॉज है ये इंप्लीमेंटेड रहेंगे, ओके, और हम एक एग्रीकल्चर कमेटी बना देंगे ताकि कम से कम फार्मर्स का एजिटेशन तो अभी के लिए बंद हो जाए। सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रही है कि एग्रीकल्चर कमेटी तो बनाओ ही बनाओ, लेकिन तब तक हम इन एग्रीकल्चरल लॉज को रोक रहे हैं। तो बेसिकली सरकार चाहती है कि एग्रीकल्चर लॉ इंप्लीमेंट रहे, कमेटी बन जाए, कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद देखेंगे। सुप्रीम कोर्ट चाहती है कि एग्रीकल्चर लॉ को बंद करो, कमेटी बनाओ, कमेटी की रिपोर्ट के बाद फिर से एग्रीकल्चर लॉ बनाना। यहां पे जो तीन बेंच जज है सुप्रीम कोर्ट की, जिसको हेड कर रहे हैं chief justice of India Sharad Bobde साहब, उन्होंने बहुत डिसअपॉइंटमेंट व्यक्त किया है सरकार की तरफ और बोला है सरकार से कि भाई आप ये फार्मर प्रोटेस्ट को किस प्रकार से हैंडल कर रहे हो। तब से फेल टॉक्स हो रही है, रिबेलियन हो रहे हैं, प्रोटेस्टर्स आप, आपस में सुसाइड कर रहे हैं, बूढ़े फार्मर्स, वुमेन, चिल्ड्रन, इतनी ठंडी में आके बाहर खड़े हुए हैं और रिपब्लिक डे इतना पास है, तो ये सही नहीं है इंडिया की डेमोक्रेसी के लिए। और यहाँ पे देखिए जस्टिस बोबड़े साहब अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से क्या बोल रहे हैं? We don't want to make any stray observation against you, but we are extremely disappointed in the way you are handling this situation. You center made a law without enough consultation, resulting in a strike. Many states are up in rebellion against you. The whole thing has been going on for months. You say you are negotiating, talking. What negotiating, what talking, what is going on? यानी कि बोबड़े साहब, हमारे चीफ जस्टिस साहब, सरकार को एड्रेस करते हुए बोल रहे हैं कि भाई कैसे हैंडल कर रहे हो सिचुएशन को। पहले तो तुम नियम कानून लेके आए, नियम कानून बिना कंसल्टेशन के लेके आए, अब लोग स्ट्राइक पे आ चुके हैं, फार्मर्स स्ट्राइक पे हैं, बहुत सारे स्टेट्स तुम्हारे खिलाफ रिबेलियन कर रहे हैं, ऑलरेडी मंथ से ये चीज चल रही है, किस प्रकार का निगोशिएशन हो रही है, किस प्रकार का बातचीत हो रही है, भाई जल्दी सॉल्व करो। वेणुगोपाल जी ने एक समय पे ये बोल दिया कि कोर्ट इतनी जल्दी में क्यों है ऑर्डर को स्टे करने के लिए, फार्म बिल्स को स्टे करने के लिए। तो यहाँ पे बोबड़े साहब पलट के क्या बोल रहे हैं, मिस्टर अटॉर्नी, हमने आपको ऑलरेडी बहुत लंबी रोप दे दी है, मतलब कि हमने आपको बहुत सारा लीव दे दिया है, अब आप हमको पेशेंस का लेक्चर मत दीजिए, आप अपने एंड पे चीजों को सॉल्व करिए। तो एक तरीके की तू तू मैं मैं होने लगी यहाँ पे बोबड़े साहब के बीच में और अटॉर्नी जनरल के बीच में। देखते हैं क्या होता है। फार्म बिल्स को लेकर काफी बवाल और कहीं ना कहीं कोई भी ऐसा नियम कानून डेमोक्रेसी में हेस्ट में नहीं लाया जा सकता, ये बात यहाँ पे प्रूव हो चुकी है। जनरल स्टडीज पेपर टू में structure, organisation and functioning of executive and judiciary में चीज काम आएगी। जनरल स्टडीज पेपर टू में agriculture produce and related constraints में ये चीज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर दीजिए। लाइक और कमेंट तो जरूर करें, इससे एंगेजमेंट बढ़ता है। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो भाई एक रिपोर्ट निकल के आई है जो कि ये बोलती है कि पीएम किसान pay out went to 20 lakh undeserving beneficiaries. Actually में रिपोर्ट मत बोलिए, इसको बोलिए कि ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने। एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री में एक आरटीआई फाइल की गई एक्टिविस्ट वेंकटेश नायक द्वारा। इस आरटीआई में एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री की तरफ से जो जवाब आया है उसमें यह बताया गया है कि जो किसान पीएम किसान योजना है, इस पीएम किसान योजना के चलते क्या बोला गया कि फार्मर्स को एक साल में छह हजार रुपया इनकम सपोर्ट के प्रकार दिया जाएगा। ओके, जनरल इलेक्शन 2019 से पहले ये छह हजार रुपए का वादा किया गया था। पहले तो ये बोला गया था कि इस स्कीम का बेनिफिट केवल उन स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स को मिलेगा जिनके पास दो हेक्टेयर से कम का लैंड है। बाद में लैंड की कंडीशन हटा दी गई और ये बोला गया कि सारे फार्मर्स को यहाँ पे पैसा दिया जाएगा, लेकिन कुछ एक्सक्लूजन्स रखे गए थे। वो फार्मर इनकम, वो फार्मर फैमिली या वो फार्मर्स जो इनकम टैक्स पे करते हैं, वो फार्मर्स जिनकी फैमिली में किसी के पास दस हजार रुपए से ज्यादा की पेंशन है, वो फार्मर्स जिनकी फैमिली में किसी कोई एक पर्सन कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पे है, वो फार्मर जहां पे कोई सर्विंग या रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉय है फैमिली में, ये सब एलिजिबल नहीं है इस स्कीम के लिए। जिनके पास एक लिमिट से ज्यादा लैंड है वो एलिजिबल नहीं है। समझ गए आप बात को? तो कुछ एक्सक्लूजन्स के साथ साथ बहुत सारे लोगों को पीएम किसान स्कीम का बेनिफिट देने की बात की सरकार ने। अब जब सरकार से यह पूछा गया, एक आरटीआई के थ्रू वेंकटेश नायक ने साहब ने यह पूछा कि भाई आपकी जो पीएम किसान स्कीम है इसका बेनिफिट जो गया है किसानों के पास, कितने अनडिजर्विंग फार्मर्स के पास बेनिफिट गया है? तो यहां पे जो आरटीआई आई है उसमें बोल रहा है कि 20 लाख इनएलिजिबल बेनिफिशियरीज के पास एक करोड़ तीन सौ चौसठ, एक हजार तीन सौ चौसठ करोड़ रुपए चले गए। मतलब कि एक हजार तीन सौ चौसठ इनएलिजिबल बेनिफिशियरीज के पास पैसा गया है। 20 लाख इनएलिजिबल बेनिफिशियरीज है, टोटल पैसा कितना चला गया? 1364, यानी 1364 करोड़ पैसा गया है 20 लाख इनएलिजिबल बेनिफिशियरीज का, जिनको पैसा नहीं मिलना चाहिए था। अभी के लिए बात करें तो पीएम किसान स्कीम के अंदर 11 करोड़ 11 करोड़ बेनिफिशियरीज रजिस्टर्ड हैं। सबसे ज्यादा बेनिफिशियरीज हैं पंजाब में, मतलब आप कह सकते हो कि सबसे ज्यादा बेनिफिशियरीज जिनको गलत पैसा गया है वो पंजाब में है। तो total 23% of those who received the wrong money they are in Punjab. Maharashtra और आसाम में भी बहुत सारा गलत पैसा यहां पे एलोकेट किया गया है। एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के डाटा के हिसाब से 56% of these undeserving persons belong to income tax pay category. और साफ साफ यहां पे सरकार ने बोला था कि जो लोग इनकम टैक्स पे करते हैं उनको पीएम किसान योजना का बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन जितने लोगों को यहाँ पे पीएम किसान योजना का बेनिफिट मिला है गलत तरीके से, उसमें 56% लोग तो इनकम टैक्स पेयर्स हैं। तो ऑब्वियसली बात है इनकम टैक्स पेयर्स को बेनिफिट नहीं मिल सकता इसका, ये सरकार ने पहले ही बोला था। समझ गए बात को? और कहीं ना कहीं यहाँ पे लोगों को एक्यूज करते हुए सरकार क्या बोल रही है कि इन लोगों को पता था कि they are not eligible for this scheme, उसके बावजूद भी सरकार की तरफ से जब पैसा आ रहा था ये लोग पैसा लेते जा रहे थे। अभी के लिए इन लोगों को बेनिफिशियरी के डाटाबेस से हटा दिया गया। पंजाब में 23% बेनिफिशियरी जो टोटल रॉन्ग डूइंग हुई है, मतलब अगर 100 लोगों को गलत पेमेंट गई है तो 23 लोग पंजाब से, 17 महाराष्ट्र से, 14% आसाम से, गुजरात उत्तर प्रदेश से 8-8%। जनरल स्टडीज पेपर 4 में यूटिलाइजेशन ऑफ पब्लिक फंड्स में ये पर्टिकुलर न्यूज आपके काम आ सकती है। नेक्स्ट है Khadi Prakritik Paint. यहां पे पेंट की बात हो रही है, आपके घर के अंदर होता है ना पेंट होता है। यूनियन मिनिस्टर श्री नितिन गडकरी साहब ने Khadi Prakritik Paint को लॉन्च किया है। इस Khadi Prakritik Paint को Khadi village industries commission KVIC ने बनाया है। ये जो Khadi Prakritik Paint है ये एक non toxic eco friendly paint है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज है, एंटीफ्यूगल प्रॉपर्टीज है। अपने आप का ही एक बड़ा ही इनोवेटिव टाइप का प्रोडक्ट है। इस Khadi Prakritik Paint को काऊ डंग की मदद से बनाया गया है, यानी जो गाय का गोबर है उसको इस्तेमाल करके इस Khadi Prakritik Paint को बनाया गया है। इसमें किसी भी प्रकार की बदबू नहीं आती है, बहुत कॉस्ट इफेक्टिव है। और Khadi Prakritik Paint को सर्टिफाई किया है किसने? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने, बीआईएस ने।
कि जो Khadi Prakritik Paint है ना, ये दो फॉर्म्स में अवेलेबल है। एक फॉर्म है प्लास्टिक इमल्शन पेंट, दूसरा फॉर्म है डिस्टेम्पर पेंट। ये जो Khadi Prakritik Paint है, इसमें हैवी मेटल्स और पॉल्यूटिंग मेटल्स नहीं है, जैसे कि मरकरी नहीं है, लेड नहीं है, आर्सेनिक नहीं है, क्रोमियम नहीं है, कैडमियम नहीं है। ये पेंट फार्मर्स की इनकम को डबल कर सकता है। और जो टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की है इस Khadi Prakritik Paint को बनाने में, वहाँ पे काऊ डंग का कंजम्पशन बहुत ज्यादा है। तो ऑब्वियस ही बात है, अभी काऊ डंग तो एक बाई प्रोडक्ट है, इस काऊ डंग के डिस्पोजल में प्रॉब्लम आती, तो अगर आप काऊ डंग का प्रयोग करके एक पेंट बना लेते हो जो कि घरों में इस्तेमाल हो सकता है, और एक ऐसा पेंट जिसमें आपको पॉल्यूटिंग मटेरियल्स जैसे कि mercury, lead, arsenic, chromium, cadmium की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, तो ये तो विन विन सिचुएशन है। क्योंकि वो गौशालाज, वो फार्मर्स जिनको प्रॉब्लम होती है अपने काउडंग को डिस्पोज करने में, वो सीधे सीधे इस काउडंग को केवीआईसी को बेच सकते हैं, जो कि Khadi Prakritik Paint बनाएगा। वो Khadi Prakritik Paint अपने आप में ही इको फ्रेंडली है, तो भाई विन विन सिचुएशन हो जाएगी। तो ऐसा बोला जा रहा है कि जो Khadi Prakritik Paint है ये एडिशनल इनकम जनरेट कर सकता है अप टू तीस हजार rupees per annum per animal to farmers. Okay भाई, और ये जो यूटिलाइजेशन ऑफ काउ डंग है, ये काउ डंग की वजह से होने वाले एनवायरमेंटल पॉपुलेशन को भी रोक, पॉल्यूशन को भी रोक देगा। ड्रेन्स का जो क्लॉगिंग हो जाती है गाय के गोबर की वजह से, वो भी कम हो जाएगी, एनवायरमेंट और साफ हो जाएगा। नॉर्मल पेंट में क्रोमियम और लेड बहुत ज्यादा होता है, और ये जो कन्वेंशनल पेंट जब घरों में लगाए जाते हैं तो इनसे वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स निकलते हैं जो कि आपकी हेल्थ को नुकसान पहुंचाया जा सकते हैं। इसलिए बोला जाता है कि जब फ्रेश पेंट हुआ हो घर में तो घर में ज्यादा घूमना नहीं चाहिए, क्योंकि वो आपकी हेल्थ के लिए नुकसानदायक हो सकता है। Okay, environmental levels on paint cans, देखिए बहुत सारे पेंट्स को अलग-अलग प्रकार की एनवायरमेंटल आप कह सकते हो कैटेगरी दी जाती है। जैसे कि जो कन्वेंशनल पेंट्स होते हैं उसमें वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बेसिस पे दो तरीके के पेंट होते हैं। एक पेंट होते हैं जिसमें लो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, एक पेंट होते हैं जिसमें जीरो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। लो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड वाले पेंट कौन से होते हैं? जिसमें 50 grams per litre, less than 50 grams per litre of volatile organic compound हो। जीरो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड वाले पेंट कौन से हैं? जिसमें less than 5 grams per litre of volatile organic compound हो। तो पेंट में भी अलग-अलग क्लासेस आते हैं। इन्वायरमेंटली सस्टेनेबल पेंट्स में ये जो Khadi Prakritik Paint है वो मदद कर सकता है, केवीआईसी ने बनाया है। तो एनवायरमेंटल कंजर्वेशन में भी ये न्यूज आपको काम आ सकती है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में government policies and intervention for development in various sectors में भी चीज आपको काम आ सकती है। फिर अगली न्यूज है BSNL MTNL turns EBITDA positive with 1 years of approval of revival plan. EBITDA क्या है? देखिए एबिटा एक इकोनॉमिक टर्म है जो कि एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की नेट इनकम को कैलकुलेट करता है, और उस नेट इनकम में वो इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन जो भी इंटरेस्ट पेमेंट कर रहा है, वो इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन जो भी टैक्सेस भर रहा है, उसके एसेट्स में जो भी डेप्रिसिएशन का खर्चा आ रहा है, एमोर्टाइजेशन का खर्चा आ रहा है, तो अर्निंग्स में अगर आप इंटरेस्ट, टैक्सेस, डेप्रिसिएशन और एमोर्टाइजेशन जोड़ दो तो एबिटा बन जाता है। ऑब्वियस सी बात है, एबिटा ये किसी एक कंपनी की नेट अर्निंग नहीं है, क्योंकि उस नेट अर्निंग में आप उस कंपनी द्वारा दिए गए टैक्स को भी जोड़ रहे हो, आप उस कंपनी द्वारा किए गए डेप्रिसिएशन के खर्चे को भी जोड़ रहे हो, उस कंपनी ने जो इंटरेस्ट पेमेंट की थी वो भी जोड़ रहे हो। ऑब्वियसली बात है जो नेट इनकम होती है वो सब चीजों को हटा के होती है, बट इंटरेस्ट, टैक्सेस, डेप्रिसिएशन और एमोर्टाइजेशन को जोड़ के आप कर क्या रहे हो, वो जो पूरा पैसा कमा रही थी वो आपने कैलकुलेट कर लिया, ग्रॉस इनकम। हालांकि उस कंपनी के ओनर के पास केवल नेट इनकम आती है, क्योंकि खर्चे तो हटा दिए जाते हैं ना, बट ग्रॉस इनकम आपने जोड़ दी तो बन गया एबिटडा। एबिटडा से आप एक कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी का अंदाजा लगा सकते हैं। अलग-अलग कंपनीज और इंडस्ट्रीज में किसी एक पर्टिकुलर कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है, इसका अंदाजा लग सकता है एबिटडा से। अब ये एबिटडा मैंने आपको क्यों बताया, BSNL और MTNL की ग्रोथ की बात हो रही है यहाँ पे। देखिए, यूनियन मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद जी ने पांच साल पहले यह बोला था कि जो BSNL की ग्रोथ है इसको हम लोग बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। एबिटडा जो था आपका BSNL का 2015-16 में हो गया था 3855 करोड़, 2014-15 में था वो 672 करोड़, एकदम से बढ़ा था। BSNL में एक रिवाइवल पैकेज इंप्लीमेंट किया गया था और BSNL को रिवाइव करने की कोशिश की गई थी। BSNL हमेशा घाटे में जा रहा था, सरकारी कंपनी थी, सरकारी तरीके से काम करता था। प्रेजेंट सरकार ने इसको प्रॉफिटेबल बनाने की कोशिश की। आज की डेट में ऐसा बोला जा रहा है कि BSNL और महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड, ये दोनों जो टेलीकम्युनिकेशंस की कंपनी है, ये एबिटडा पॉजिटिव हो गई है first six years of this financial year में। BSNL के लिए अगर बात की जाए, जो एबिटडा है वो it has rose from minus three thousand five hundred ninety six crore for half year ended in September 19 to positive 602 crore. तो भाई ये वाला जो फाइनेंशियल ईयर है 2020-21 का, जिसमें अप्रैल 2020, मई 2020, जून 2020, जुलाई 2020, अगस्त 2020, सितंबर 2020, तो अप्रैल 2020 से सितंबर 2020 तक के लिए जो एबिटडा था किसका, आपका ये BSNL का, ये पहुंच चुका है पॉजिटिव 602 करोड़ में। और यही डाटा अगर आप अप्रैल 2019 से लेके आप कंपेयर करो किसके, सितंबर 2019 तक, तो पिछले साल वो कितना था, माइनस three thousand five hundred ninety six crore. और ये करस्पॉन्डिंग फिगर्स MTNL के कितने थे, तो भाई अप्रैल 2019 से सितंबर 2019 MTNL माइनस 549 करोड़ था, और इस साल अप्रैल 2020 से सितंबर 2020 तक एबिटडा MTNL का पॉजिटिव 276 करोड़ आ गया है। तो BSNL को भी यहाँ पे एबिटडा पॉजिटिव मिल रहा है और MTNL को भी पॉजिटिव मिल रहा है। ओवरऑल हो सकता है इनकी प्रॉफिट फिगर्स कम हो, क्योंकि यहाँ पे टैक्सेस, डेप्रिसिएशन, एमोर्टाइजेशन, इंटरेस्ट, इनको भी आप जोड़ दे रहे हो और ये कंपनी के प्रॉफिट में इन्वॉल्व नहीं होते। बट एबिटडा क्या बताता है, overall earning of the company. तो कहीं ना कहीं BSNL और MTNL दोनों यहाँ पे इंप्रूव करते हुए नजर आ रहे हैं। डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन ने ये बोला है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है ये अपने लॉसेस को 50% कम करेंगे when compare to 2019-20। तो 2019-20 पूरे को अगर आप 2020-21 से कंपेयर करते हो तो मोस्ट प्रॉब्ली इन दोनों इंस्टीट्यूशंस के लॉसेस 50% कम होंगे, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है। 2020-21 के एंड में पता चलेगा रियल डाटा क्या है।
और एक रीजन है कि भाई ये दोनों प्रॉफिटेबल हो रहे हैं, उसका ये है कि भाई वेज बिल कम हुआ है। वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम को इंट्रोड्यूस किया गया, जिसकी वजह से 50 परसेंट BSNL की वर्कफोर्स और 75 परसेंट MTNL की वर्कफोर्स कम हो गई, जिसके चलते जो तनख्वाह देनी पड़ती थी वो कम हो गई, वेज बिल कम हो गया, खर्चे कम हो गए, खर्चे कम हो गया तो भाई BSNL और MTNL दोनों प्रॉफिटेबल हो रहे हैं। ऐसा बोला जा रहा है कि BSNL जल्दी फाइबर टू होम कनेक्शन लेके आएगा। ये fibre to home connection BSNL जल्दी लेके आए, इस चीज को खुद डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन देख रहा है। BSNL का जो मार्केट शेयर है मोबाइल सेगमेंट में वो 10.36 परसेंट हो गया अक्टूबर 2020 में अकॉर्डिंग टू ट्राई फिगर्स। और ऐसा बोला गया है कि इस फाइनेंशियल ईयर में BSNL ने मोबाइल में 10 मिलियन नए कस्टमर, 1 करोड़ नए कस्टमर्स को जोड़ा है। और 1 करोड़ नए कस्टमर्स कहने का मतलब है कि गवर्नमेंट की डिजिटल इंडिया को भी ड्राइव मिलेगा, क्योंकि भाई जब लोग मोबाइल से कनेक्टेड हैं, उनको ऑनलाइन कनेक्टिविटी मिली है, तो वो कैशलेस ट्रांजैक्शंस कर पाएंगे, कैशलेस ट्रांजैक्शंस कर पाएंगे तो सरकार का जो डिजिटल इनिशिएटिव, डिजिटल इंडिया का जो इनिशिएटिव है वो भी आगे बढ़ पाएगा। ठीक है भाई। यूनियन कैबिनेट ने एक रिवाइवल पैकेज डाला था BSNL MTNL में अक्टूबर 2019 में, जिसमें वीआरएस की बात की गई थी, 4G spectrum को सपोर्ट देने की बात की गई थी, monetisation of core and non core assets की बात की गई थी, sovereign guarantee for bonds to be raised by PSU की बात की गई थी, BSNL और MTNL के मर्जर की बात की गई थी। ये सब चीजें कहीं ना कहीं रंग ला रही हैं, कहीं ना कहीं BSNL और MTNL प्रॉफिटेबल होते नजर आ रहे हैं। जनरल स्टडीज पेपर 2 में governmental policies and intervention for development in various sectors and issues arising out of their design and implementation में चीज आपको काम आएगी। आज की final news, Tirthan sanctuary, Great Himalayan National Park best performance. Minister for environment, forest और क्लाइमेट चेंज प्रकाश जावड़ेकर साहब ने management evaluation, sorry management effectiveness evaluation launch किया है। ये मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन लॉन्च किया गया है 146 नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के लिए। इंडिया में 903 प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जो कि approximately 5% of total geographical area है हमारे देश का। इंडिया में अगर आप प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में बात करना चाहते हैं तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। प्रोटेक्टेड एरियाज मेरे नाम हर्षित द्विवेदी के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पे नेशनल पार्क के बारे में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के बारे में, कम्युनिटी रिजर्व के बारे में, कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में, इन इंडिविजुअल टॉपिक्स के लिए भी मैंने अलग से एक्सप्लेनेशन दे रखा है। उसके लिए आपको मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना पड़ेगा और वहां पे एनवायरनमेंट और इकोलॉजी की मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, उस प्लेलिस्ट की वीडियोस को रेफर करना पड़ेगा, आपको पढ़ने के लिए अच्छा खासा कंटेंट मिल जाएगा। तो ये जो रिसेंट आप कह सकते हो कि मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन लॉन्च किया गया 146 नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लिए, इसका रिजल्ट क्या बताता है? इसका ये रिजल्ट बताता है कि Tirthan wildlife sanctuary and Great Himalayan National Park in Himachal Pradesh, ये बेस्ट परफॉर्म किया है इन्होंने in the survey protected areas. जो भी हमारे देश के प्रोटेक्टेड एरियाज है उसमें बेस्ट परफॉर्मर है Tirthan wildlife sanctuary of Himalaya Himachal Pradesh, Great Himalayan National Park of Himachal Pradesh. और सबसे गंदा किसने परफॉर्म किया है? तो turtle wildlife sanctuary of Uttar Pradesh ने सबसे गंदा परफॉर्म किया है।
इस इवेंट में प्रकाश जावड़ेकर साहब ने बोलते हुए बोला कि हमारे देश में 70 परसेंट ग्लोबल टाइगर पॉपुलेशन है, 70 परसेंट एशियाटिक लायंस है, 60 परसेंट लियोपर्ड पॉपुलेशन है। हमारी जो इंडिया है की बायोडाइवर्सिटी है वो ब्लूम हो रही है और आप इस बात से इस चीज को देख सकते हो कि जो हमारी बिग कैट पॉपुलेशन है वो बहुत तेजी से बढ़ रही है। पर किसी इकोलॉजी में अगर बिग कैट पॉपुलेशन बढ़ती है तो ये एक अच्छा सीन है कि ओवरऑल बायोडाइवर्सिटी ब्लूम कर रही है। फिर यहाँ पे प्रकाश जावड़ेकर साहब ने यह भी बोला है कि अब हर साल 10 बेस्ट नेशनल पार्क्स, 5 coastal national parks, 5 marine national parks, 5 top zoos हर साल चुने जाएंगे, उनको रैंकिंग दी जाएगी और उनके रैंक के हिसाब से उनको अवार्ड दिए जाएंगे। तो ये जो मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन है आपका प्रोटेक्टेड एरियाज के लिए की टूल की तरह निकल के आया है, जो कि गवर्नमेंट और इंटरनेशनल बॉडीज इस्तेमाल करती हैं ये जानने के लिए कि प्रोटेक्टेड एरिया मैनेजमेंट सिस्टम्स की क्या स्ट्रेंथ है, क्या खामियां हैं, क्या कमियां हैं, ये सब चीजें जानने के लिए। इंडिया ने अपने प्रोटेक्टेड एरियाज को चार कैटेगरी में बांट रखा है: national parks, wild life sanctuary, conservation reserves, community reserves under wild life protection act 1972। India में 903 फॉर्मली डेजिग्नेटेड प्रोटेक्टेड एरियाज है, टोटल कवरेज है एक लाख पैंसठ हजार स्क्वायर किलोमीटर, एक सौ एक नेशनल पार्क्स, पांच सौ तिरपन wild life sanctuary, one zero one national parks, five five three wild life sanctuaries, eighty six conservation reserves, one sixty three community reserves. और इस सर्वे में 146 national parks and wild life sanctuaries को कवर किया गया in 29 states and union territories. General studies paper 3 में बायोडाइवर्सिटी एनवायरनमेंट में ये पर्टिकुलर चीज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ ना कुछ इस वीडियो से सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और लाइक और कमेंट भी करिएगा।